नमस्कार दोस्तों, RAONE Stock Market में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में देखने वाले बैंकरप्ट कंपनी के बारे में, जिसका नाम है रिलायंस कम्युनिकेशन यानी RCOM के बारे में। तो आपने देखा रहेगा पिछले पाँच दिन से स्टॉक लगातार अपर सर्किट में भाग रहा था, लेकिन आज के दिन में जो कंपनी का ट्रेडिंग है बंद हो चुका है। तो इस वीडियो में देखने वाले जो रिलायंस कम्युनिकेशन है, जो अनिल धीरूभाई अंबानी ग्रुप से बिलोंग करते हैं, क्या कंपनी का स्टॉक delist हुआ है या फिर जो ट्रेडिंग है टेम्प्रेरी बेसिस के ऊपर बंद किया है और जो एनसीएलटी में क्या चल रहा है पूरे डिटेल में एनालिसिस करने वाले। लेकिन वीडियो के स्टार्ट में बताना चाहूँगा, जो भी स्टॉक ले रहे तो खुद का स्टडी जरूर कीजिए। तो आप लोगों को पता रहेगा जो रिलायंस कम्युनिकेशन जो कंपनी है यहाँ पे बैंकरप्ट हो चुकी है और एनसीएलटी यानी कोर्ट में चली गई। कि कोर्ट में किसने खींचा है, यहाँ पे खींचा है जो भी बैंक से लेंडर से, जिन्हों जिन्होंने यहाँ पे रिलायंस कम्युनिकेशन को पैसा दिया था और जिनका पैसा वापस मिला नहीं, इन कंपनी ने क्या किया था, जो रिलायंस कम्युनिकेशन है इसको कोर्ट में खींचा है। तो आप लोगों को पता रहेगा कंपनी यहाँ पे एनसीएलटी में जाने के बाद हमेशा क्या होता है, यहाँ पे उसके पास दो सिचुएशन रहते हैं, एक तो कंपनी पूरी की पूरी लिक्विडेट हो जाएगी या फिर कोई बड़ी कंपनी आएगी और सामने से खरीदने की कोशिश करेगी। तो आप लोगों को पता रहेगा जो रिलायंस कम्युनिकेशन है इसका जो रेशन प्लान है पार्शियल अप्रूवल हो चुका है। जैसे कि जो रिलायंस जियो है, इन्होंने जो भी टावर बिजनेस है इसको खरीदा है, लगभग 3700 करोड़ का जो अमाउंट है यहाँ पे बैंक्स को लेंडर्स को भेजा है। तो बाकी का जो रेशन प्लान है आने वाले समय में यहाँ पे ये एग्जीक्यूट हो सकता है और रिलायंस कम्युनिकेशन यहाँ पे जो भी एनसीएलटी से बाहर आ सकते हैं। लेकिन आगे जाके क्या होगा वो तो बैंक्स को या फिर जो भी कमिटी ऑफ क्रेडिटर है एनसीएलटी क्या फैसला देते हैं इसके ऊपर डिपेंड रहेगा। लेकिन आप लोगों को पता रहेगा आज के दिन में जो भी कंपनी का स्टॉक का ट्रेडिंग है बंद हो चुका है, उसके पीछे का रीज़न है वो है यहाँ पे कंपनी को वापस से आईआरपी स्टेज वन में डाला गया है। यहाँ पे आप लोग डेट पढ़ सकते हैं इलेवेंथ अप्रैल है। तो जैसे ही यहाँ पे इलेवेंथ अप्रैल को चार बज चुके, वहाँ पे क्या गया, कंपनी को आईआरपी स्टेज वन में डाला गया। आईआरपी मतलब होता है क्या है, इंसॉल्वेंसी कॉर्पोरेट प्रोसेस करके रहता है। अगर कोई बैंकरप्ट कंपनी होती है, अगर उसको आईआरपी स्टेज वन में डाला जाता है तो कंपनी का जो ट्रेडिंग है यहाँ पे हमेशा रिस्ट्रिक्ट किया जाता है। यहाँ पे थोड़े दिन के लिए कंपनी का जो ट्रेडिंग है बंद किया जाता है। तो हफ्ते में सिर्फ अभी एक ही दिन इसका ट्रेडिंग चालू होगा, वो है मंडे के दिन। तो जैसे ही मंडे आएगा वापस से ट्रेडिंग स्टार्ट हो जाएगा और वहाँ पे लोअर सर्किट लगने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा है। वहाँ पे पैनिक हेवी सेलिंग हो सकता है, इसके साथ लोअर सर्किट में स्टॉक खुल सकता है मंडे के दिन। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे अभी तो फिलहाल आपको घबराने की जरूरत नहीं, कंपनी को आईआरपी स्टेज वन में डाला गया है। ये तो था आज का छोटा सा अपडेट रिलायंस कम्युनिकेशन के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर सकते हैं।